नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Uttarakhand Post पर। देश में तेजी से बढ़ रहे कोरोना के मामलों को लेकर केंद्र सरकार अलर्ट मोड में है। इसी कड़ी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रविवार शाम 4:30 बजे कोविड की स्थिति को लेकर समीक्षा बैठक करेंगे। इस दौरान वह कोविड के हालातों पर चर्चा भी करेंगे। माना जा रहा है कि पीएम मोदी की इस मीटिंग के बाद केंद्र सरकार कोविड की सख्ती बढ़ाने के निर्देश राज्यों को दे सकती है। आपको बता दें कि आज देश में 1,59,632 से ज्यादा संक्रमित मिलने से चिंता बढ़ गई है। बीते 24 घंटे में कोरोना से 327 लोगों की मौत भी हुई है। वहीं खतरनाक omicron varient की बात करें तो अब तक देश में ओमीक्रोन संक्रमण के 3623 मामले सामने आ चुके हैं। हालांकि देश के कई राज्यों ने कोरोना की रोकथाम के लिए कई सख्त पाबंदियां तक लगा दी हैं, लेकिन संक्रमण थमने की बजाय लगातार तेजी से बढ़ रहा है। खबर है कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर पीक पर हो सकती है। मतलब साफ है, आने वाले दिनों में कोरोना तेजी से पैर पसारेगा, लिहाजा सतर्क रहने की जरूरत है। सवाल लोगों के मन में यह भी है कि क्या इस बार फिर से सरकार लॉकडाउन का फैसला तो नहीं लेगी। आपको बता दें कि फिलहाल कई राज्यों में नाइट कर्फ्यू और वीकेंड कर्फ्यू लगाया हुआ है, लेकिन लॉकडाउन को लेकर कोई फैसला कहीं नहीं लिया गया है। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर जरूर करें।